नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि marg Software में आप कैसे स्टॉक आइटम को क्रिएट करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि marg Software में आपको स्टॉक आइटम कैसे क्रिएट करना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, न्यू व्यूवर हैं, तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। न्यू आइटम को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले marg को ओपन कर लीजिए। यहाँ सबसे ऊपर कॉर्नर में आपको मास्टर्स का ऑप्शन शो हो रहा है, उस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे इन्वेंट्री मास्टर पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आइटम मास्टर पे। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे विंडो आपको शो हो रही है। अभी हमारे पास कोई भी स्टॉक हमने क्रिएट नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे कोई भी स्टॉक आपको शो नहीं हो रहा है। अगर आपने ऑलरेडी क्रिएट किया है तो आपको यहाँ पे स्टॉक आइटम शो होंगे। न्यू क्रिएट करने के लिए यहीं से एफ टू प्रेस करेंगे आप, यहाँ से आपको न्यू स्टॉक आइटम को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले आइटम का जो नेम है वो आप कर लीजिए। सपोज़ कीजिए मैं क्रोसिन टेबलेट का यहाँ पे क्रिएट कर रही हूँ, तो जो भी आपके प्रोडक्ट का नेम है आप टाइप कर लीजिए। पैकिंग, तो यहाँ पे पैकिंग आपको मेंशन करना है। सपोज़ कीजिए एक क्रोसिन की जो स्ट्रिप होती है उसमें फिफ्टीन टैबलेट है या फिर ट्वेंटी टैबलेट है, इस टाइप से आप वन मल्टीप्लाई फिफ्टीन कर लेंगे, यानी कि फिफ्टीन उसमें टैबलेट है, पैकेजिंग है। उसके बाद आपको नेक्स्ट आइटम शो होगा यूनिट फर्स्ट। तो यहाँ पे जो यूनिट फर्स्ट है टैबलेट है, यूनिट सेकंड स्ट्रिप वन है, वो हम कर लेंगे। डेसिमल आप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए कलर टाइप, तो यहाँ पे आपको क्लिक करके कलर टाइप भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन में तीन चार ऑप्शन मिलते हैं, रेड, ब्लू, येलो, पर्पल, आप इस टाइप से देख सकते हैं। उसके बाद देखिए आइटम टाइप, तो यहाँ पे आइटम टाइप पे आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद कंपनी, यहाँ पे नो करेंगे आप तो यहाँ पे कंपनी का ऑलरेडी जिन जिन कंपनी से आप परचेस करते हैं उन कंपनी का नेम शो होगा, तो आप यहाँ रख सकते हैं, या फिर एफ टू प्रेस करके आप न्यू कंपनी क्रिएट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आदित्य फार्मा क्रिएट किया है, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ फिल करके एंड इसको सेव कर लीजिए, कंपनी का जो नेम है। अब यहाँ पे सेव करने के बाद इसके ऊपर सिक्स सिक्स परसेंट टैक्स है, तो six six percent tax apply करते हुए इसको आप सेव कर लीजिए। सेव चेंजेस पूछेगा तो यस करना है आपको एंड इस टाइप से स्केप प्रेस कर दीजिए। अब आपको यहाँ पे कंपनी का जो नेम है वो सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैं सेलेक्ट कर रही हूँ। एंड उसके बाद देखिए सॉल्ट, तो यहाँ पे अगर आप सॉल्ट चाहें तो क्रिएट कर सकते हैं, अगर आपके पास ऑलरेडी है तो वहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। नो आप करेंगे तो आपके पास स्क्रीन ओपन हो जाएगी, सॉल्ट जितने भी हैं आपको यहाँ पे शो होंगे, नहीं है तो आप यहाँ से एफ टू प्रेस करके क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए कैटेगरी, तो कैटेगरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। एच एस एन कोड यहीं पे आप नो करेंगे तो आपको शो होगा। एच एस एन कोड अगर ऑलरेडी आपने क्रिएट किया है तो आपको शो होगा, अगर आपके पास क्रिएट नहीं है तो यहीं से एफ टू प्रेस करेंगे तो देखिए इस विंडो में आप H S N code create कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट का जो भी एच एस एन कोड है वो आप कर लीजिए, शॉर्ट नेम अगर चाहते हैं तो कर सकते हैं। S G S T, C G S T इसके ऊपर सिक्स सिक्स परसेंट होता है तो सिक्स सिक्स परसेंट हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। यू क्यू सी में आप रख सकते हैं, जो भी आपको रखना है यू क्यू सी कर लीजिए एंड इस स्क्रीन को सेव कर लीजिए। तो इस टाइप से हमने एच एस एन क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पे एच एस एन आपको सेलेक्ट कर लेना है, इस प्रोडक्ट का हमने क्रिएट कर लिया है तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस कीजिए तो आपको यहाँ पे शो होगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, टैक्सेबल, टैक्स पेड, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप देख लीजिए। एस जी एस टी इसके ऊपर six percent, C G S T इसके ऊपर सिक्स परसेंट होगा, आई जी एस टी इसके ऊपर twelve percent, M R P, अब यहाँ पे आपको एम आर पी इस प्रोडक्ट का डालना है। सपोज़ कीजिए fifteen rupees M R P है तो फिफ्टीन रुपीज़ परचेज रेट इसका क्या है वो आपको यहाँ पे फिल करना है। सपोज़ कीजिए आपने ट्वेल्व रुपीज़ में परचेज़ किया है। कॉस्ट यहाँ पे आप डाल सकते हैं कि इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो कॉस्टिंग लगी है वो कर सकते हैं। Rate A, rate B, rate C, तो तीन यहाँ पे आपको शो हो रहे हैं। रेट ए में आपको जो रिटेलर होता है उसका प्राइस डालना होता है, बी में आपको डिस्ट्रीब्यूटर का डालना होता है। तो इस टाइप से आप रेट आइडेंटिफाई यहाँ कर सकते हैं। तो रेट ए में सपोज़ कीजिए आप रिटेलर को दे रहे हैं तो जिस भी रेट में दे रहे हैं आप वो रेट यहाँ फिल कर लेंगे। रेट बी में जो डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं उनको आप किस रेट से दे रहे हैं वो रेट आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। Rate A, rate B, rate C में इस टाइप से आप रेट को डिफाइन करेंगे। एंड यहाँ सारी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद, सारा जो रेट है वो फिल करने के बाद यहाँ पे एक आपको और ऑप्शन शो होगा। अब यहाँ पे आपको कन्वर्जन स्ट्रिप शो हो रहा है, तो यहाँ पे जैसे सपोज़ कीजिए एक स्ट्रिप है उसमें से आप कट करके सेल करते हैं वन टैबलेट, टू टैबलेट, तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको भी डिफाइन कर सकते हैं। तो इस टाइप से सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके सेव चेंजेस पे यस कर लेना है। तो आपका जो स्टॉक आइटम है वो क्रिएट हो चुका है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हैं। आप इसको ओपन करके देख भी सकते हैं। तो यहीं पे क्या करना है आपको, इस यहीं पे जाके आपको एफ थ्री प्रेस करना है तो ये जो है वो ओपन हो जाएगा। एंड कोई चेंजेस आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपने रॉन्ग फील कर दी है तो उसको भी आप सही कर सकते हैं। इस टाइप से आपको marg Software में स्टॉक आइटम को क्रिएट करना है, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे वीडियो को सर्च भी कर सकते हैं Suman Education hub नाम से। तो इस टाइप से I hope ये जो वीडियो है मैंने आप लोग के साथ जो शेयर की है ये सभी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.